मंजा बैक सीट पर एक बैग है निकाल उसमें से मेरा पेन निकाल कैप निकाल अरे आप क्या लिखना है चित्रा ला अपने किसमत लिखनी है मंजा पेन इस माइटिर दैन सौड पता है मतलब यह पेन तलवार से भी ज्यादा तेज है तो और मामा मेरी नजरों से चुपकर क्या कर रहे हो बता बता अभी तो पैर में छेद किया है गले में छेद कर दूंगी बता बता था हम तुमको बताए बेना मैसूर के शिफ से मिल ले गाये थे और फिर सारे गहने हमने बाजार में बेच दिये और जो बाकी पैसा है वो रवी के पास पड़ा हुआ है चोर और चोर दोनों मौसरे भाई निवाले से पेटना भरा तो थाली छेन कर खाई मेरे साथ खेल मामा पैसों के लिए इतना बड़ा गेम मेरे साथ खेलेगा सोचा नहीं था तुम लोगों को पैसा मिला तो तुम लोग खापी कर उड़ा देते हो इसलिए मैं अलग से सेव करती थी सोचा था आप नहीं हो आज नहीं तो कल वो सुधर जाएगा तो ये पैसा उसी के काम आएगा और तुम लोग इसमें सारी घल्ती मेरी ही है तेजस का मैटर क्लोज होते ही तुम लोगों के हिस्से में जो मिलना है वो मिल जाएगा वो बैग दो इसके बारे में मामा को कुछ नहीं पता चलना चाहिए चलो हम लोग हॉस्पिटल चलते हैं यही जगा है हमारा लैंडमार्क मैं और तेजस रात को ठीक नौ बजे यहां पहुँच जाएंगे यहां से आधा किलोमिटर जब मैं दूर रहूँगी तो तुम्हें मिस्ट कॉल करूँगी बिल्कुल इनसान लगे ऐसा ही एक पुतला तयार करूँ मामा मैं उसे उड़ा कर जैसे कि मैंने इनसान को उड़ाया ऐसे एक्टिंग करूँगी फिर तुम खुन से लटपत तडपते हुए सच में मर गए हो ऐसे एक्टिंग करना उससे डराने के लिए इतना काफी है एक्सिडेंट सिंध खतम होने के बाद मेरे आने तक वो जगा खाली कर देना और कोई शक है प्लान बहुत परफेक्ट है चित्रा एक बर किस करने दो ना तेजस, नो अंजली कोई मर गया है तेजस अंजली क्या हुआ मैंने किसी की जान ले लिया यह तुम क्या कह रही हो, मुझे कुछ सबत में नहीं आ रहा अंजली, मुझे बता वाकिर हुआ क्या है अंजली अंजली, तुम कहा जारी हो अंचली तुम कहा गयं अंजली कहा हो अंजली तुम अंजली चलो चलो, चलो, यहासा चलो अंजली शांत हो जाओ जो होना था सो हो गया बुरा वक्त था सुबह के पांच बज रहे इस वक्त कौन हो सकता है इंस्पेक्टर श्याम सुंदर अंदर आ सकता हूं क्या ओ नो तेचस यह एक्सिडेंट मेरे हातों से हुआ है मुझे अरेस्ट कीजिए सर अंजली तुम चुप रहो हिटन रन केस एक बड़ा फायर फायल हो गई तो इंडिया के बाहर कभी नहीं जापागे आप मुझे बताई क्या करना होगा सर कि आप प्लीज अंजली को अरेस्ट मत कीजिए सर प्लीज अच्छा तेजस अब मैं चलती हूँ तुम अपना खयाल रखना अंजली तुम मेरी फिक्र बिलकुल मत करना प्लीज टेक कियर अफ यॉरसेल्फ मैं तुम्हारे फोन का इंतिजार करूंगा थैंक्स फॉर एवरिटिंग यह कहने के जरूरत नहीं अंजली तुम बस तुम दोने एक साथ ही रहेंगे हमेचा मैं भी कबसे उसी दिन का इंतिजार कर रही हूं चलती हूं कि बाइए मंचा इन पैसों से कोई भी अच्छा सा सेंट खरिच सकते हो लेकिन इन पैसों की जो खुश्बू है ना वह संसार में किसी भी परफ्यूम से नहीं मिलेगी है ना वेलकुल सही कहा लेकिन वह रवी दिखाई नहीं दे रहा है उसका फोन भी नहीं लग रहा है तुम से देखो शीव को सब कुछ पता चलने के बाद भी वह मेरे पास नहीं आएगा पता है क्यों उसके पास कोई एविडेंस ही नहीं है वो एविडेंस पाने के लिए ही मेरे पास आना चाहता है हमें जरा संभल कर रहना चाहिए लेकिन किसी भी तरह से शीव को विक्रम से नहीं मिलने देना मैं ही तुम्हेरा ही phone आ गया तुम मुझे कितने अच्छे से समझ चुके हो थैंक यू सो मच विक्रम कल मेरे भाई के ऑपरेशन होने तक क्या होगा कैसे होगा यहीं सोच सोच कर मैं बहुत घबराई हुई थी अच्छे साथ रहोगे ना प्लीज यहीं कोई बोलने की बात है मैं बिवो टाइम पर आजा होगा और ऑपरेशन होगे तक मैं तो हरे साथ ही रहोगा यहीं थैंक यू सो मच बिक्रम ओके भाई चित्राइब हेलो है जॉन्सन मैं राजस सेर बोल रहा है मिरा फोन उठाने का टाइम है आपकी नहीं मैं किसी का भी फोन नहीं उठा पा रहा था मेरा फोन ट्वालेट में गिर गया था अब यह ट्म फोन हो गया इस तौइलेट में गिरेवे फोन को हीटर से शुखा कर आपसे बात कर रहा हूं सर फोन को टौइलेट लगी थी मैं क्या करूं सर ठीक है चलिए बता कि नोगों का कुछ पता चला सर उर्दी मौडरन रोड पे SKR एजनसी होटल है सर उस होटल में वही लोग ठहर है सर सर मैंने जितना भी उनका फोन ट्रैक किया वो सारे सिगनल्स वहीं से मिल रहे था सर ठीक है हम एड्रेस मिल गया चलिए सर ए राजाशेर ए राजाशेर ए राजाशेर ए फोर नोट सेवन प्रेजेंट सर मैं यही हूँ ओन दूटी कॉफी एचाहे लहां किया सर हम